नमस्कार, आप देख रहे हैं Kaalchakra, मैं हूं श्रद्धा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit Suresh Pandey जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार।
धन्यवाद।
मां दुर्गा के दर्शन दरिद्रता मिटाएंगे, किस्मत चमकाएंगे, सौभाग्य जगाएंगे। देखिए नवरात्र स्पेशल Kaalchakra.
नवरात्र का पावन समय चल रहा है और ऐसे में हर भक्त दुर्गा मंदिर जाकर मां की आराधना करता है। इसीलिए आज Pandit Suresh Pandey जी आपको नवरात्र के ऐसे 15 चमत्कारी उपाय बताएंगे जिन्हें अगर आपने दुर्गा मंदिर जाकर कर लिया तो समझ लीजिए कि मां अम्बे आपकी हर परेशानी हर लेंगी, आपकी हर मनोकामना को पूरा भी करेंगी। तो नवरात्र में मां अम्बे की खास कृपा पाने के लिए बने रहिए पूरा एक घंटा नवरात्र स्पेशल Kaalchakra के साथ। और अगर आपका भी कोई सवाल है तो हमें फोन करें, हमारा नंबर है 0120665241। चलिए अब बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्त की। बताइए पंडित जी।
1 अक्टूबर 2022 दिन शनिवार। आज आश्विन शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, रात 8:46 तक। इसके बाद सप्तमी तिथि शुरू हो जाएगी। ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा रात 3:11 तक। इसके बाद मूल नक्षत्र शुरू होगा। आयुष्मान योग रहेगा शाम 7:59 तक। इसके बाद सौभाग्य योग शुरू होगा। आज स्कंद षष्ठी है, आज रवि योग भी बना हुआ है और आज के कुछ अशुभ मुहूर्त भी हैं, तो ध्यान दीजिएगा। राहु काल सुबह 9 बजे से 10:30 बजे तक और यमगंड काल दोपहर 1:40 से 3:09 तक। इन समयों में यात्रा का प्रस्थान और शुभ कार्य का शुभारंभ नहीं करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
तो चलिए अपनी चर्चा को शुरू करते हुए सबसे पहले बात करेंगे उस अचूक उपाय की जिसे आपने दुर्गा मंदिर में जाकर करना है। यह अचूक उपाय आपकी जिंदगी से दरिद्रता को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर देगा। जानते हैं पंडित जी से कौन सा है वो अचूक उपाय पंडित जी जिससे दरिद्रता दूर हो जाएगी।
सबसे बड़ी दरिद्रता दूर करने का जो सटीक उपाय है बता रहा हूँ, वो उपाय ये है, मन में हर समय भगवती दुर्गा का स्मरण और चिंतन करिए। कैसे? दुर्गे स्मृता हरसि भीतिमशेष जन्तौ स्वस्थ स्मृता मतिमती वसुभान ददासी दारिद्र दुख भयहारणिका त्वदन्या सर्वोपकार करणाय सदार्धचित्ता।
सर्वमंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबिके गौरी नारायण नमस्तुते। शरणागत दीनार्त परित्राण परायणे सर्वस्यार्थ हरे देवी नारायण नमस्तुते। सर्वस्वरूपे सर्वेशे सर्वशक्ति समन्विते भयभ्यस्त्राहिनो देव दुर्गे देवी नमस्तुते। रोगान शेषान पहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भीष्टान त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रिताः श्रयतां प्रयान्ति। सर्वाबाधा प्रशमनं त्रैलोक्यस्य अखिलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यम अस्मद्वैर्विनाशनम। जो लोग इस भाव से नित्य भगवती दुर्गा का प्रातः सायं मध्यान्ह में ध्यान करते हैं, चाहे वो अगरबत्ती कम जलाते हों, चाहे धूप कम जलाते हों, चाहे आरती कम करते हों, चाहे भोग कम लगाते हों, लेकिन अगर अपने हृदय का दरवाज़ा माँ दुर्गा के लिए आपने खोल दिया है तो आप विश्वास करिए हर समय आप माँ के आंचल के नीचे हैं और आप सेफ हैं, आप सुरक्षित हैं। आपका मान सम्मान, आपकी प्रतिष्ठा, आपका जीवन सुरक्षित है। दरिद्रता दूर करने के लिए माँ दुर्गा के मंदिर में एक लोटे पर कलावा बांधकर उसमें शहद भरकर माँ के चरणों में रखें। ध्यान दें, लोटा तांबे का नहीं होना चाहिए। लाल कपड़े में नारियल लपेटकर माँ दुर्गा को समर्पित करें। दुर्गा मंदिर में बैठकर दुर्गा सप्तशती के दूसरे, तीसरे और चौथे अर्थात मध्यम चरित्र का पाठ करें। अगर आपके काम में रुकावट आ रही है तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि मध्यम चरित्र के पाठ से रुकावट दूर होगी और आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी, इसमें कोई संशय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अगर आप भी दुर्गा मंदिर जाते हैं और आप दुर्गा मंदिर रोजाना जा रहे हैं, नवरात्र में आप पूजा अर्चना कर रहे हैं, तो इस उपाय को ज़रूर करें जो आपको पंडित जी ने बताया है। वो लोग जिनका प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, नौकरी में तरक्की नहीं हो पा रही है और प्रमोशन के लिए माँ दुर्गा को उनको कौन सा तिलक लगाकर क्या कुछ भोग लगाना है, ये भी पंडित जी से जानते हैं। बताइए पंडित जी।
<clears throat> देखिए, सरकारी नौकरी पाना है या सरकारी नौकरी में रहते हुए तरक्की पाना है तो माँ दुर्गा के मंदिर जाकर उनको सिंदूर, दूध, दही और मिश्री मिला करके तिलक लगाएं। तिलक लगाकर माँ को लाल फूल और इत्र अर्पित करें। नवरात्र में हर रोज ललिता सहस्त्रनामावली का पाठ करें। नवरात्र में हर रोज छोटी कन्याओं को खीर खिलाएं। एक बात जान लीजिए, नौकरी मिलना बहुत कठिन है, लेकिन नौकरी जाने में क्षण भर लगता है।
अखबार उठाइए, अखबारों में आपको दिखेगा कि अमुक पद पर अमुक बड़ा अधिकारी टर्मिनेट कर दिया गया, अमुक पद पर अमुक बड़ा अधिकारी इस आरोप में टर्मिनेट कर दिया गया। क्या है, नौकरी पाने में तो उन्हें सालों तैयारी करनी पड़ी होगी, कितने एग्जाम देने पड़े होंगे, लेकिन नौकरी जाने में 2 मिनट लगा। इसलिए नौकरी मिलने की इतनी खुशी नहीं होनी चाहिए कि आप सुरक्षित हो गए। नौकरी चलती रहे, सम्मान के साथ चलती रहे, उसका अंत भला हो, इसके लिए भगवती की आराधना करते रहना चाहिए। और यदि आप ज़्यादा समय नहीं दे सकते भगवती की आराधना के लिए, तो छोटा समय यह है कि आप दुर्गा चालीसा और विंध्येश्वरी चालीसा का पाठ तो सुबह शाम कर ही सकते हैं। और हाँ, एक बात आग्रहपूर्वक कहना चाहता हूँ, वैसे तो हमारे यहाँ 108 देवियों के सिद्धपीठ हैं। 108 सिद्धपीठ अपने आप में एक से एक हैं, लेकिन योग माया का आदि शक्ति का जो शक्तिपीठ है वो सिर्फ विंध्यवासिनी है। इसलिए मैं अपने दर्शकों से चाहूँगा कि जब भी संभव हो आप माँ विंध्यवासिनी का एक चित्र अपने घर में पूजा स्थान में जरूर लगाएं और उनके सामने घी का दिया जरूर जलाएं। और हाँ, अपना मानसिक संबंध उनके श्री चरणों से जोड़ें। आप अपने दुख सुख का साक्षी उनको बना लें। आप अपने को उनसे अलग ना समझें। इस तरह की मानसिकता जब आपकी विकसित होगी तो आप विश्वास करिए, यम यम चिंतयते कामम तम तम प्राप्नोति निश्चितम। जिस दिन वो आपको स्वीकार कर लेंगी उसके बाद फिर आपके ज़िंदगी की सारी जिम्मेदारी उनकी होगी, आपकी नहीं। जय मां विंध्यवासिनी।
और आपकी कुंडली में मार्केश की दशा चल रही है, क्या कुछ करना है आपको बताएंगे पंडित जी, लेकिन उससे पहले कॉलर हैं विमला दिल्ली से। विमला जी स्वागत है, बात करिए पंडित जी से।
हेलो, नमस्कार पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहे विमला जी।
मेरी उम्र 59 इयर्स है और मैं अपनी बेटी के बारे में और उसके बेटे के बारे में जानना चाहती हूँ।
जी।
बेटी की 16 फरवरी 92 है, 10:10, और उसका बेटा है 5 साल का, जिसकी उम्र है अभी 12 दिसंबर 2017 और टाइम है 11:46। वो बहुत ही स्लो चल रहा है पंडित जी। अपने जैसे उसने चलना भी बहुत लेट शुरू किया, बोलना भी अब शुरू किया है, और पढ़ाई में भी बहुत मतलब।
चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये आपने जो प्रश्न किया है विमला जी, आपके पंचम भाव का स्वामी जो है वो है बुध, जो सूर्य और शुक्र के साथ इस समय बुध अस्त पड़ा हुआ है, और उससे पंचम भाव का स्वामी शनि जो स्वगृही है।
हाँ।
दोनों की स्थिति को देखा जाए तो शनि और बुध दोनों ग्रहों की स्थिति परस्पर पंचम नवम है। आपके बच्चे में हल्का सा आर्टिज्म की बीमारी है, जिसके कारण उसकी शारीरिक और मानसिक ग्रोथ नहीं हो पा रही है।
आपको चाहिए कि एक तांबे का छोटा सा लुटिया लेकर के और एक पीतल की बाल्टी में पानी में गंगा जल डाल करके हर रविवार को 24 लोटा जल बच्चे के ऊपर स्नान के रूप में डालें और 24 बार गायत्री मंत्र बोलें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ऐसा 24 बार मंत्र बोलते हुए 24 लोटा जल से बच्चे को हर रविवार को स्नान कराएं और ये उपाय कम से कम 24 महीने करें। निसंदेह बच्चे की ग्रोथ तेज हो जाएगी, बौद्धिक क्षमता अच्छी हो जाएगी और किसी आयुर्वेद के डॉक्टर को दिखा करके उसके बौद्धिक प्रतिभा में चमत्कार के लिए कुछ औषधि का भी मार्गदर्शन प्राप्त कर लीजिए। जय मां विंध्यवासिनी।
आपकी कुंडली में किसी ग्रह की मारकेश की दशा चल रही है और आपको इसके चलते बहुत ज़्यादा कष्ट उठाने पड़ रहे हैं, तो दुर्गा मंदिर में जाकर कैसे माँ भगवती की आराधना करनी है, क्या भोग लगाना है, क्या पाठ करना है, जानते हैं पंडित जी से। पंडित जी ये तो बताएंगे आप उपाय, लेकिन उससे पहले एक और कि क्या कोई पहचान है जिससे पता चले कि हमारी कुंडली में मारकेश की कोई दशा चल रही है?
जाया कुटुंबकाधीशौ मारकौ परिकीर्तितौ। जन्म कुंडली में दूसरे और सातवें भाव के स्वामी की जब महादशा चलती है तो यही मारकेश कहलाता है। वैसे मारक मृत्यु भाव का स्वामी अष्टमेश भी होता है, मारक तृतीय भाव का स्वामी भी होता है और मारक एकादश का भी स्वामी होता है, द्वादश का भी स्वामी होता है। कहते हैं जाया कुटुंबकाधीशो रंध्रेशो न शुभप्रद। रंध्रेश मतलब आठवें भाव का स्वामी भी शुभदायी नहीं होता है। तो अगर आपकी भी जन्म कुंडली में किसी ग्रह के द्वारा मार्केश की महादशा चल रही है तो दुर्गा मंदिर में माँ की मूर्ति के सामने एक चौमुखा दिया जलाइए और माँ दुर्गा को विधिवत पूजन करने के बाद श्रृंगार की सामग्री अर्पित करिए। माँ दुर्गा को नारियल का भोग लगाइए। माँ दुर्गा को मेहंदी के साथ साथ सुपारी अर्पित करिए। दुर्गा मंदिर में बैठकर दिव्य अथर्वशीर्ष का 100 पाठ करिए। असाध्य से असाध्य कष्ट भी जल्दी से दूर होगा, इसमें कोई संशय नहीं है। जय माँ विंध्यवासिनी।
जो लोग मेडिकल फील्ड में काम करते हैं, अपने फील्ड में तरक्की पाने के लिए सक्सेस चाहिए तो क्या करना है, पंडित जी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले जबलपुर से कॉलर जुड़ चुके हैं रामगोपाल जी, स्वागत है, बात करिए पंडित जी से।
पंडित जी प्रणाम।
हाँ, सुखी रहिए राम गोपाल जी।
सर पंडित जी मेरा जन्म तो 1937 का है, लेकिन मेरे को बिल्कुल भी अभी बुढ़ापे में भी सुकून नहीं मिल रहा, घर की तरफ से न परिवार की तरफ से।
देखिए रामगोपाल जी, न तो आपकी उम्र ठीक से मैं सुन पाया हूँ, न तो आपका प्रश्न सुन पाया हूँ। अगर आप और तेज़ बोल सकते हैं तो बोल दीजिए।
पंडित जी मेरी जन्मतिथि है 17/11/37
जी
और जन्म है मुरैना का, शाम को 4:35 बजे,
जी जी।
चतुर्दशी थी।
क्या जानना चाहते हैं?
मेरा जो है शुरू से ही मेरा ऐसा ही प्रारब्ध रहा है कि परेशानी से परेशानी रहा हूँ मैं।
अब देखिए, भगवान की कृपा से आपने, भगवान ने आपको बहुत चिरंजीव कर दिया। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आप 85 साल के हो गए हैं। भगवान ने काफ़ी उम्र आपको दी है और काफ़ी मतलब कि ठीक से आपका जीवन व्यतीत हुआ है। रही बात मनुष्य के मनोकामनाओं की, तो सारी मनोकामनाएं तो मनुष्य की पूरी होती नहीं, और परिवार के जो लोग हैं, बेटे बहू और सब लोग, उनका भी अपना प्रारब्ध होता है। उस प्रारब्ध के हिसाब से वो दुख और सुख भोगेंगे। मैं आपको एक सुझाव देना चाहूँगा, अगर आप कर सकते हैं तो। वैसे कलयुग में करते बहुत कम लोग हैं, इसलिए आप भी करेंगे मुझे विश्वास नहीं है, लेकिन अगर आप कर देंगे तो ज़रूर कुछ अच्छा काम होगा। आप एक बड़ा रजिस्टर लीजिए और एक लाल कलम लीजिए, रोज़ ज़्यादा नहीं, सिर्फ 108 बार राम राम लिखना शुरू कर दीजिए। जिस दिन आप 108 दिन राम राम लगातार 108 बार लिखेंगे, और 108 बार लिखने तक आप किसी से बोलेंगे नहीं, किसी को कोई संकेत नहीं करेंगे, किसी से कोई इंटरेक्शन नहीं करेंगे, तो आप विश्वास करिए 108 दिन के बाद आपकी हिफाजत हनुमान जी करने लगेंगे, आपकी मनोकामना को पूरी करने का काम हनुमान जी करने लगेंगे और आपकी मनोकामना भी पूरी हो जाएगी। जय मां विंध्यवासिनी।
एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, हर्षा वडोदरा से। हर्षा जी स्वागत है, बात करिए पंडित जी से।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
पंडित जी मेरे दो प्रश्न हैं कि हमारे जीवन में परेशानियां पैसे संबंधी बहुत हैं, बाहर पैसा बहुत फंस गया है जो नहीं मिल रहा है। और दूसरा प्रश्न है मेरी बेटी मालविका, जिसका जन्म 2 जुलाई 2002 का है, वो विदेश जाना चाहती है, क्या वो जाकर वहां सेटल हो सकती है?
आप कितने साल की हैं?
जी मैं 47 की।
चलिए हर्षा जी, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आपके द्वितीय सप्तम भाव का स्वामी सूर्य शनि है। सूर्य शनि की पंचम नवम स्थिति है। भले ही आपका पैसा फंसा हुआ है, लेकिन आपका भविष्य ठीक है। और आपका जो पैसा फंसा हुआ है, आप ऋण मोचन मंगल स्त्रोत का पाठ करना रोज़ शुरू करिए, 7 बार सुबह 7 बार शाम। और एक तांबे के लोटे में जल भर करके उसमें 21 लाल मिर्च के दाने डाल करके 21 दिनों तक सूर्य को अर्घ दीजिए। इससे आपका रुका हुआ पैसा मिलने में आपको सफलता मिलेगी।
हाँ हर्षा, जो आपने अपनी बेटी के बारे में पूछा है और उसके विदेश गमन के बारे में पूछा है, तो ये समझ लो कि चंद्रमा नवम भाव का स्वामी होकर के इस समय वृश्चिक राशि में गोचर कर रहा है। मैं ये पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि विदेश का योग उसका नहीं है। अभी विदेश जाने में बहुत देर बनी हुई है। अगर विदेश जाएगी भी तो फरवरी 2025 के बाद ही जा पाएगी, उसके पहले का कोई संयोग नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
जो लोग मेडिकल फील्ड में काम करते हैं और अपने फील्ड में सक्सेस चाहिए तो नवरात्र में माँ दुर्गा को कैसा तिलक लगाएं, आइए जानते हैं पंडित जी से। बताइए पंडित जी।
देखिए, मेडिकल फील्ड में सफलता और तरक्की के लिए 5 दालों को पीस करके उसमें हल्का सा गुड़ और चावल मिला करके माँ दुर्गा के मंदिर जा करके इससे माँ की मूर्ति पर तिलक करिए। तिलक लगाकर माँ को सफ़ेद रेशमी वस्त्र और बर्फी अर्पित करिए। घर में देवी यंत्र स्थापित करके तारा कवच का पाठ पूरे नवरात्र करिए। गाय को अंकुरित हरी मूंग खिलाएं और किन्नरों को सुपारी और वस्त्र दान करें। जय मां विंध्यवासिनी।
और एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, किरण जी हिमाचल से। बहुत बहुत स्वागत है, बात करिए पंडित जी से।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए किरण जी।
पंडित जी, मुझे अपने बेटे के बारे में जानना था।
जी।
मेरे बेटा 10 अक्टूबर 2003 12:19 पे रात को के बारे में जानना था मुझे,
जी जी। क्या जानना चाहते हो उसके बारे में?
और थोड़ा पढ़ाई के बारे में उसका, बेटे का।
चलिए किरण जी, मैं बताऊं, आपके पंचम भाव का स्वामी शुक्र है, उससे पंचम भाव का स्वामी शनि है। शुक्र शनि का इत्तेसाल हो रहा है। बेटा आपका पढ़ने में ठीक है, एवरेज है, बहुत अच्छा तो नहीं है लेकिन ख़राब बिल्कुल नहीं है। अगर आप चाहती हैं कि बेटा बहुत अच्छा करे तो उससे कहिए कि दुर्गा चालीसा और हनुमान चालीसा का पाठ नित्य किया करे। अगर दुर्गा चालीसा और हनुमान चालीसा का पाठ नित्य करेगा तो मुझे पूरा विश्वास है कि एक साल के अंदर उसके पढ़ाई में चार चांद लग जाएगा। विश्वास करके देखिए और उपाय करके देखिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बलराम जी छत्तीसगढ़ से। बहुत बहुत स्वागत है बलराम जी आपका, बात करिए आप पंडित जी से। बलराम जी आप पंडित जी से बात कर सकते हैं।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सुखी रहिए।
पंडित जी, मैं बलराम मिश्रा बोल रहा हूँ। मेरा जन्म तिथि 1991 का है।
जी जी।
पंडित जी, मैं वर्तमान में होम ट्यूशन का काम कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ ट्यूशन सेंटर खोलना, और एक पार्टी से जो है ऑफर भी आया है कि आप हमारे साथ मिलके काम करिए। तो ये क्या मैं उस पार्टी का ऑफर को मतलब वहाँ पे काम।
बिल्कुल आप काम कर सकते हैं बलराम जी। आपने जो प्रश्न किया है, आपके <clears throat> शिक्षण भाव का स्वामी सूर्य बुध है और आपके आजीविका भाव का स्वामी बलराम जी, आपके आजीविका भाव का स्वामी शनि है।
है।
शनि और बुध दोनों ग्रहों की स्थिति पंचम नवम होने के कारण मैं ये बात कह पा रहा हूँ कि अगर आप कोचिंग से संबंधित, पढ़ाई से संबंधित किसी भी रोज़गार का विस्तार करेंगे तो आपके लिए भविष्य के लिए फ़ायदेमंद होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। बस अपने सोच का विस्तार करना है। थोड़े दिनों तक संघर्ष जरूर होगा, लेकिन आगे आने वाले समय में आपको बहुत राहत मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
और एक और कॉलर है हमारे साथ बिहार से, विक्रम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बात करिए पंडित जी से।
चरण स्पर्श पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
मेरे बच्चे का जन्मदिन है 16/6/2003, अमनदीप पटेल उसका नाम है।
जी
2:26 में उसका जन्म हुआ था सुबह में।
जी जी।
2023 में IIT का परीक्षा देगा वो पंडित जी, और ISC का भी परीक्षा देगा। तो उसका अभी तैयारी कर रहा है और उसको सफलता के लिए क्या करना पड़ेगा, होगा कि नहीं होगा 2023 में?
उससे कहिए खूब सफलता करे, IIT के लिए तैयारी करे। IIT में सफलता मिलने के भी चांस दिखाई दे रहे हैं। और उनको कहिए कि शनिवार के दिन किसी हनुमान मंदिर में जा कर के शाम को हनुमान चालीसा का पाठ कर लिया करें, और अगर हो सके तो एक दिया हनुमान मंदिर में शनिवार को जला दिया करें। इससे उनकी मेमोरी पावर बढ़ेगी, पढ़ाई में उनका और ज़्यादा रुझान बढ़ेगा और अपने ज़िंदगी के लक्ष्य को प्राप्त करने में उन्हें देवताओं का आशीर्वाद भी मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
नवरात्र में दुर्गा मंदिर जाने से, आसान उपाय करने से आपके रिश्ते सुधर सकते हैं, हर दोष दूर हो सकता है और खुशियां हमेशा हमेशा के लिए आपके घर पर आ सकती हैं। कैसे, ये सब आपको बताएंगे Pandit Suresh Pandey जी। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए नवरात्र स्पेशल Kaalchakra. ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है नवरात्र स्पेशल Kaalchakra में। नवरात्र का पावन समय चल रहा है, ऐसे में अगर आप कुछ चमत्कारी उपाय दुर्गा मंदिर जाकर करते हैं तो समझिए माँ अम्बे की कृपा आप पर बहुत जल्दी बरसेगी। इसीलिए आज Pandit Suresh Pandey जी आपको दुर्गा मंदिर में किए जाने वाले 15 अचूक उपाय बता रहे हैं। तो चलिए अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं उन लोगों की जिनकी शादीशुदा जिंदगी अच्छी नहीं चल रही है। ऐसे लोग दुर्गा मंदिर जाकर माँ को कौन सी चीज़ अर्पित करें, क्या भोग लगाएं, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखिए, वैवाहिक जीवन जो है ये बड़े भाग्य से अच्छा नसीब होता है। कहते हैं सनातन धर्म में कि दिन नष्टम कुभोजनम जन्म नष्टम कुभार्या। अगर भोजन खराब हो गया तो पूरा दिन खराब हो गया, और अगर जीवन साथी या जीवन संगिनी खराब मिल गई तो पूरा जीवन बर्बाद हो गया। मान लीजिए आपकी कुंडली में लग्नेश सप्तमेश का षडाष्टक योग है, मान लीजिए आपकी जन्म कुंडली में सातवें भाव को पापग्रह देख रहे हैं या विवाह भाव पापग्रहों से पीड़ित है, तब तो वैवाहिक जीवन में कड़वाहट रहेगी। लेकिन अगर ये सब कमियां भी नहीं हैं लेकिन मानसिक गतिरोध बने हुए हैं तो क्या करिएगा? भले एक रोटी कम मिले लेकिन अगर सामंजस्य रहे, तव चित्तम मम चित्तम वाचा वाच्यम न लोपयेत। कहते हैं विवाह पद्धति में तव चित्तम मम चित्तम, तुम्हारा चित्त मेरे चित्त के अनुसार हो, वाचा वाच्यम न लोपयेत, हमारे तुम्हारे बीच में कोई छिपाव दुराव न हो। तो वैवाहिक जीवन में अगर कड़वाहट घुल गई है तो दुर्गा मंदिर में जाकर लाल रंग की ध्वजा, फिर सुन लीजिए, लाल रंग की ध्वजा मंदिर पर चढ़ानी है और माँ दुर्गा का पंचामृत से अभिषेक करना है। कैसे अभिषेक करना है? दक्षिणावर्ती शंख में पंचामृत भर लीजिए, श्री यंत्र या दुर्गा प्रतिमा पर ओम हिरण्यवर्णाम हरिणीं सुवर्ण रजतस्रजां चंद्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो मयावह ओम तामहयावह जातवेदो लक्ष्मीं नवगामिनीं यस्या हिरण्यं विन्देयं गामस्व पुरुषाणम् अश्वपूर्वां रथमध्यां हस्तिनाद प्रमोदिनीं श्रियं देवीं उपाह्वय श्रीरमां देवी जुस्ताम। इस तरह से श्री सूक्त के 16 मंत्रों को बोलते हुए पूरा पंचामृत भगवती दुर्गा के ऊपर अभिषेक के रूप में छोड़िए और उसके बाद शुद्ध जल से भगवती का अभिषेक करिए और माँ दुर्गा को मिश्री, लौंग और पान अर्पित करिए। भैरव जी को मालपुए का भोग लगाइए और दुर्गा सप्तशती की पुस्तक, शंख और घंटी का दान करिए। इसके बाद एक संकल्प इस नवरात्र में कीजिए, वशीकरण के मंत्र का संकल्प। चाहे आप अपने पत्नी का करना चाहते हैं या पति का, एक वशीकरण मंत्र बताता हूं जिसका तोड़ इस धरती पर नहीं है। सप्तश्लोकी दुर्गा का पहला मंत्र है ओम क्लीम ज्ञानी नामप चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रयच्छति क्लीम ओम। जो महिला पुरुष इस मंत्र का 10 माला नित्य जप करते हैं वो पूरे संसार के आंखों के सूरमा होते हैं। उन्हें संसार के समस्त लोग बहुत प्यार करते हैं और बहुत सम्मान मिलता है। ये किसी से कुछ ठगने के लिए वशीकरण नहीं है, बल्कि ये लोकप्रियता को बढ़ाने के लिए, अपने वर्चस्व को कायम करने के लिए और अपने यश को बढ़ाने के लिए ही ये मंत्र है। नवरात्र से इस मंत्र की शुरुआत करें, 10 माला नित्य जप करें। परिणाम आने में 6 महीने लगते हैं, धैर्य रखें, परिणाम जरूर आएगा। चाहे जितनी बिगड़ी हुई बात होगी वो बात भी बन जाएगी। तो कैसे करना है? रुद्राक्ष की माला पर करना है, पूरब दिशा में मुंह करके करना है, घी का दिया जला के करना है। ओम क्लीम ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रयच्छति। इसका अर्थ है ज्ञानियों के चित्त को भी जबरदस्ती अपनी तरफ आकृष्ट करने वाली है दुर्गा माँ। अमुक व्यक्ति का चित्त मेरी तरफ आकर्षित करो, या मेरे पति का चित्त मेरी तरफ आकर्षित करो, मेरी पत्नी का चित्त मेरी तरफ आकर्षित करो, मेरी माँ का चित्त आकर्षित करो, भाई का चित्त आकर्षित करो। इस तरह से आप कर सकते हैं। इसका लाभ जो आप देखेंगे उससे आप चमत्कृत हो जाएंगे। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बात करते हैं उन लोगों की जो इंजीनियरिंग फील्ड से जुड़े हुए हैं, उनको माँ दुर्गा को किस तिलक से प्रसन्न करना चाहिए, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखिए, आज तो तकनीकी जो है संसार में आगे बढ़ने का एक अहम रास्ता है और आज इंजीनियरिंग की फील्ड में सफलता और तरक्की अगर आपको चाहिए तो आपको हल्दी पाउडर और चावल में थोड़ा सा गन्ने का रस भी मिलाना चाहिए और माँ दुर्गा के मंदिर जा कर के देवी शक्ति का इसका तिलक लगाना चाहिए। नवरात्र में सफ़ेद मिठाई का दान भी करना चाहिए। इंजीनियरिंग की फील्ड से जुड़े लोग पूरे नवरात्र लक्ष्मी सहस्त्र नामावली का पाठ करें और तकनीकी क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को चाहिए कि विश्वकर्मा पूजा पर किसी भी कीमत पर विश्वकर्मा भगवान की पूजा जरूर करें और अगर हो सके तो विश्वकर्मा जी को अपने मंदिर में भी स्थापित करें और उनकी पूजा आराधना करने से चाहे आप कंप्यूटर के IT sector में हैं और चाहे आप इंजीनियरिंग के मेडिकल, इंजीनियरिंग के मैकेनिकल में हैं, हर क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और हर क्षेत्र में आपकी यश बढ़ेगी, बशर्ते आप इन उपायों को ध्यानपूर्वक करें। जय मां विंध्यवासिनी।
अगर आपके विरोधी हमेशा आपका काम बिगाड़ते हैं तो इस नवरात्र दुर्गा मंदिर जाकर आपको मां अम्बे की कैसे पूजा करनी चाहिए, आइए जानते हैं पंडित जी से। बताइए पंडित जी।
देखिए, सच बात तो ये है, संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये दुर्गा सप्तशती कह रही है, कवच कह रहा है। संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते। जो भगवती दुर्गा की आराधना करता है उसे संग्राम में, युद्ध में और संकट में विघ्न उस उपस्थित नहीं होता। अर्थात संग्राम में विजय होती है और विरोधियों पर विजय पताका लहराती है। बस करना क्या है, भगवती दुर्गा की आराधना, सतत चिंतन, मनन, ध्यान।
अगर विरोधी आपको भी परेशान कर रहे हैं तो दुर्गा मंदिर में बेल का फल, पका हुआ फल दुर्गा प्रतिमा के सामने रखें। दुर्गा मंदिर में ही माँ दुर्गा का राजोपचार पूजन करने के बाद कन्याओं और बटुक भैरव की पूजा करें। दुर्गा सप्तशती के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे अध्याय का पाठ जरूर करें। लेकिन इंजीनियर होते हुए या इंजीनियरिंग फर्म होते हुए भी इंजीनियरिंग की कोई प्रोडक्ट आप निकालते हैं लेकिन कर्जे में आप डूबे हुए हैं, लोन आप उतार नहीं पा रहे हैं, प्रतिष्ठान बेचने की नौबत आ रही है, <coughs> सहयोगियों ने हाथ मोड़ लिया है और आपकी प्रतिभा लुप्त होती जा रही है, तो एक अचूक उपाय बताता हूं, करके देखिएगा। 5 चीज व्यवस्था करिए। बेल पत्र जो होता है, उस बेलपत्र का फूल, उस बेलपत्र के पेड़ की छाल, उस बेलपत्र के पेड़ की गुदा जो छाल के नीचे से निकलेगी, उस बेलपत्र के पेड़ के नीचे की जड़ और बेलपत्र का पत्ता, ये 5 चीज़ें इकट्ठा कीजिए और इसको कूट करके सुखा लीजिए। इसमें जब आपको हवन करना हो तो थोड़ा सा काला तिल, थोड़ी सी चीनी, थोड़ा सा घी डाल करके और महालक्ष्मी का मंत्र ओम ऐं ह्रीं श्रीं कमलवासिन्यै स्वाहा, ओम ऐं ह्रीं श्रीं कमलवासिन्यै स्वाहा, इस मंत्र से 108 बार हवन करना शुरू कर दीजिए। ये हवन जिस दिन आपका एक अयन अर्थात 6 महीने पूरा करेगा, उस दिन आप समझ लीजिएगा कि आपके जीवन के संकट के समाधान का दिन शुरू हो जाएगा। यदि आप साधना करते करते, पूजा करते करते थक चुके हैं, लेकिन गरीबी ने आपका पीछा नहीं छोड़ा है, अभाव ने आपके जीवन को बख्शा नहीं है, तो एक बार मेरे इस तुच्छ प्राणी के कहने से देवी भागवत का ये उपाय जरूर आजमा लीजिएगा और श्रद्धा के साथ आजमाइएगा। 6 महीने करते करते निसंदेह परिस्थिति बदलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं। एक बार हमारे पास पाकिस्तान से एक फ़ोन आया था, आप विश्वास करिए उसको कहीं से भी नंबर उनको मिला होगा। उन्होंने बताया कि गुरुजी ये हवन हमने किया और मेरी ज़िंदगी बदल गई।
आज मैं 4 बच्चों की परवरिश करता हूँ और बहुत खुश रहता हूँ। यहाँ के सभी मंदिरों में आपका कार्यक्रम देखा जाता है, यहाँ के सभी मंदिरों में आपके कार्यक्रम की चर्चा होती है, यहाँ के सभी मंदिरों में न्यूज़ 24 की चर्चा होती है और आपके बताए हुए उपायों को लोग करते हैं। तो मुझे खुशी मिली, राहत मिली कि कम से कम अगर उपायों को करके चमत्कार लगता है तो ये मेरी नहीं, ये सनातन धर्म की बहुत बड़ी जीत है। हमारे ऋषियों मुनियों की साधना का ये फल है जो उनके बताए हुए रास्ते पर चल करके हम सफलता के दरवाजे तक पहुंचते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
पॉलिटिक्स में भी आजकल लोग बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं। जो लोग पहले से ही राजनीति में हैं और वो लोग जो इसका हिस्सा बनना चाहते हैं, उनको माँ दुर्गा को किस चीज़ का तिलक ज़रूर लगाना चाहिए, आइए जानते हैं पंडित जी से। पंडित जी, वो लोग जिनको राजनीति में रुचि है और चाहते हैं सफलता पाना, क्या करें?
देखिए, राजनीति का सीधा सीधा तात्पर्य है राजयोग। जिन लोगों की कुंडली में राजयोग होता है वो राजनीतिज्ञ तो होंगे ही। अर्थी भोगी धनी नेता जायते मंडलाधिप नृपतिश्च चक्रवर्तिश्च रव्यादय उच्च ग्रह। जब शनि अपनी उच्च राशि तुला राशि में होता है और ग्रहों का सहयोग होता है तो ऐसा व्यक्ति चक्रवर्ती सम्राट या चक्रवर्ती सम्राट जैसा होता है। तो राजनीति के क्षेत्र में सफलता और तरक्की पाने के लिए हल्दी, कपूर और लौंग का चूर्ण मिला करके माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर इससे तिलक लगाना चाहिए। तिलक लगाकर 21 चूड़ियाँ और 2 जोड़ी बिंदी चांदी की बिछिया माँ को अर्पित करना चाहिए। माँ दुर्गा को गुलाब के फूल और मोंगरे का इत्र भी चढ़ाना चाहिए। नवरात्र में पूजा करते समय माँ दुर्गा के मंत्रों का जप करना चाहिए। लेकिन बड़े आग्रहपूर्वक एक बात कहना चाहता हूँ, उपाय के द्वारा सभी लोग राजनीतिज्ञ नहीं हो सकते। जब आपके किस्मत में भी पहले से लिखा होगा राजनीतिज्ञ होना, तो आप बिना उपाय के भी हो जाएंगे। कुछ लोग जब आते हैं जिद करते हैं, ये बताने के बाद कि आपके कुंडली में राजनीति का योग नहीं है, और जिद करते हैं कोई तो उपाय होगा, कोई तो उपाय होगा, बड़ा दुख होता है। अगर उपाय से सब कुछ हो जाता, केवल उपायों से सब कुछ होता और प्रारब्ध न होता, तो उपायों का तो मैं भंडार हूँ। मैं भी बैठ करके 1 घंटे क्यों बकबक करता भैया, मैं भी बहुत बड़े पद पर पहुंच जाता उपाय करके।
तो बड़े विनम्रता से कहना चाहूँगा कि यदि आपका प्रारब्ध नहीं है और केवल उपाय के बल पर आप चमत्कार करना चाहते हैं तो ये आप अपने को धोखा दे रहे हैं। ऐसी ज़बरदस्ती ना करें। आप जिस कार्य के योग्य बने हुए हैं उस काम को मन लगा करके करिए, उसमें आपको सफलता मिलेगी, उसमें आपको यश मिलेगी, उसमें आपको कीर्ति मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
नवरात्र में माँ दुर्गा के मंदिर जाकर माँ को क्या कुछ अर्पित करने से आपके घर से वास्तु दोष हमेशा के लिए दूर हो जाएगा, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखिए, <clears throat> वास्तु माने जैसा कि आप जानते हैं प्रकृति के अनुरूप व्यवस्था का नाम वास्तु है। घर में वास्तु दोष बढ़ता है। कल एक सज्जन बता रहे थे कि मैंने बहुत अच्छा घर बनवाया है, लेकिन मेरे माँ को बीमारी है पुरानी चीज़ें रखने का। 5-5 दिन पुरानी रोटी घर में रखे रहती है। जो चप्पल कभी नहीं पहने जाएंगे उसको भी घर में सजा के रखती है, जो कपड़े कभी नहीं पहने जाएंगे उसको भी रखती है। यहाँ तक कि कूड़ा फेंकने में भी उसे मोह लगता है। तो अगर पुरानी चीज़ें, अनावश्यक चीज़ें घर में बढ़ेंगी तो इससे वास्तु दोष नहीं बढ़ेगा तो क्या बढ़ेगा? कहीं आप भी तो संचय के शौकीन नहीं हैं? अगर हैं तो आज से ये आदत छोड़ दीजिए और जो चीज़ आपको कल यूज नहीं करना है उसको निकाल कर घर से बाहर करिए, तो घर में वास्तु दोष नहीं बढ़ेगा। हाँ, माँ दुर्गा के मंदिर जाकर के आपको धातु या मिट्टी का बना हुआ कछुआ नवरात्र में कौड़ियों के ऊपर स्थापित करना चाहिए। माँ दुर्गा का दक्षिणावर्ती शंख में जल, दूध, गन्ने का रस भर करके श्री सुक्तम के 16 मंत्रों का राजोपचार ढंग से बोलते हुए भगवती का अभिषेक करें, पूजन करें, आरती करें। आपकी मनोकामना शीघ्रातिशीघ्र पूर्ण होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
हर फील्ड में सक्सेस पाने के लिए कड़ी मेहनत, थोड़ी किस्मत और थोड़े अच्छे समय का साथ होता है। ऐसे में अगर आप कला, संगीत, ग्लैमर, मीडिया या फिल्म या मॉडलिंग के फील्ड में काम करते हैं और सफल नहीं हो पा रहे हैं तो आपको माँ दुर्गा को इस नवरात्र कैसा तिलक हर रोज लगाना चाहिए, आइए जानते हैं पंडित जी से। बताइए पंडित जी।
देखिए, अब फिर एक बात कहना चाहूँगा, कला, संगीत या मीडिया, ये सब हुनर जो है जन्मजात पैदा होता है। स्वर किसी के साधन से नहीं सकता है। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि अगर एक गाना का एक लाइन गा दें तो पूरी सभा भाग जाएगी, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अनायास गुनगुनाएं तो भी चार लोग अपने अपना कान उनकी तरफ लगा देते हैं। ये गॉड गिफ्टेड है, ये जन्मजात मिली हुई कला है।
ये मेरा कहना कि नहीं केवल चंदन लगाओगे तो आप लता मंगेशकर बन जाओगे, ये कुछ ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन हाँ, अगर लता मंगेशकर के अगल बगल की कैटेगरी आप में है और आप उपाय करेंगे तो और चमक जाएंगे। फिल्म में ही अगर आपको सफलता चाहिए तो लाल चंदन, गंगा जल, कपूर और चावल मिला करके भगवती का तिलक करें। लेकिन अगर आप संगीत या कला के क्षेत्र में लगे हुए हैं तो ये नहीं कि आज मेरा उपाय आपने सुन लिया। आजकल बड़ा ट्रेंड चल रहा है, लोग लड़के को क्रिकेटर बनाना चाहते हैं, लड़के को खिलाड़ी बनाना चाहते हैं। ये ट्रेंड बहुत तेज़ी से चला है। ठीक है, ऊंचा सपना देखना मैं मना नहीं करता हूँ, लेकिन प्रतियोगिता और भागम भाग भरी ज़िंदगी में, दौड़ में सब कुछ देखते हुए तभी निर्णय लेना चाहिए। देश काल परिस्थिति के अनुसार ही निर्णय लेना चाहिए। महिलाओं को सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए। अगर आप मीडिया के क्षेत्र में हैं, ग्लैमर के क्षेत्र में हैं, पूरे दिन रात नवरात्र में काली चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। पूरे नवरात्र एक सुहागिन स्त्री को खीर खिलाना चाहिए, हरी चूड़ियाँ दान करना चाहिए। इससे आपको अपने क्षेत्र में सफलता मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
अगर बार बार आपको किसी की नज़र लग जाती है तो इस नवरात्र दुर्गा मंदिर जाकर माँ को कौन सी चीज़ अर्पित करनी चाहिए ये जानेंगे पंडित जी से, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए नवरात्र स्पेशल Kaalchakra. चलिए अब बात करते हैं उन लोगों की जिनको बार बार किसी की नज़र लग जाती है। ऐसे लोगों को इस नवरात्र दुर्गा मंदिर जाकर माँ को कौन सी चीज़ें अर्पित करनी चाहिए, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखो भैया, नज़र भी सबको नहीं लगती है, किसी किसी को लगती है और बार बार लगती है। किसको लगती है आप कैसे जानेंगे? जिसकी जन्म कुंडली में छठवें भाव में या 10वें भाव में मंगल हो, उसको बार बार नज़र लगती है, उसके ऊपर बार बार जादू टोने का प्रयोग होता है। अगर दुर्भाग्यवश आपकी कुंडली में भी छठे 10वें मंगल है तो नवरात्र में दुर्गा मंदिर में मिट्टी के 4 दिए जलाइए, दीपक में कलावे की बाती डालिए और नारियल का तेल डालिए।
माँ दुर्गा के श्री चरणों में दुर्गा यंत्र कपड़े में लपेट करके स्थापित करिए। शंख में पंचामृत भरकर देवी दुर्गा के श्री चरणों में रखिए। माँ दुर्गा को खीर का भोग लगाइए। पूजा के बाद दुर्गा यंत्र अपने घर लाकर हर दिन इसका शहद मिश्रित जल से अभिषेक करें। ना तो आपके घर में रोग रहेगा, ना तो आपके घर में शोक रहेगा और ना ही आपके घर में दरिद्रता रहेगी। हर प्रकार के खुशियों से आपका जीवन ओतप्रोत होगा और सचमुच में जीवन लेना, जीवन धारण करना आपका धन्य हो जाएगा। जय मां विंध्यवासिनी।
क्या आप एक खिलाड़ी हैं और चाहते हैं कि आपका नाम पूरी दुनिया में रोशन हो, तो आपको नवरात्र में मां दुर्गा को कौन सा तिलक लगाना चाहिए, आइए जानते हैं। बताइए पंडित जी।
देखिए, स्पोर्ट्स फील्ड में सफलता और तरक्की के लिए सिंदूर, दही, गंगाजल और शहद मिलाकर माँ दुर्गा को तिलक करना चाहिए। माँ दुर्गा को तिलक लगाकर अपने मस्तक पर भी तिलक लगाना चाहिए। दूध और दूध से बनी मिठाई या खीर का भोग भी माँ दुर्गा को लगाना चाहिए। ओम नाभ्यसिदंतरिक्षवंशिषुणाउद्योशं वर्ततः पदभ्यां भूमिर्दिशः स्रोता तथा लोकान अकल्पयन्न नैवेद्यं निवेदयामि दुर्गा देव्यै नमः। नवरात्र में किसी निर्धन व्यक्ति की मदद करना चाहिए, किसी भूखे को भोजन कराना चाहिए। और तो और नवरात्र में जो लोग कन्याओं के शिक्षा में, कन्याओं के विवाह में, कन्याओं के इलाज में और कन्याओं को कोई वस्तु दान करने में पैसा व्यय करते हैं, ऐसे लोगों की यशो पताका तीनों लोक में लहराती है। इस बात का ध्यान रखिएगा। इसलिए परम पावन दिन है दान पुण्य करने का, जितना हो सके कर लीजिए, अंत में पछतावा के अलावा और कुछ नहीं मिलने वाला है। इसलिए दान पुण्य में ना चूकें, जितना अधिक से अधिक कर सकते हैं करें। जय मां विंध्यवासिनी।
और पंडित जी, वो लोग जो छूट गए हैं, जैसे टीचर है, अन्य बहुत सारे फील्ड्स हैं, वो कौन सा उपाय बाकी सभी के लिए जो आज करें?
मलयागिर चंदन और केसर मिलाकर के पत्थर पर घिसें और उसे भगवती दुर्गा को खूब अच्छे से चंदन लगाए। कस्तूरी द्रव चंदना गुरु सुधा धारा भीरा प्लाविताम, मतलब खूब चंदन का लेप करें और चंदन का लेप करने के बाद भगवती की आराधना करें, पूजा पाठ करें और वो तिलक अंत में अपने माथे पर भी लगाएं। और जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में काम करते रहें, सफलता कदम चूमेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
अगर आपकी बीमारी ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही है तो इस नवरात्र माँ दुर्गा मंदिर जाकर कैसे माँ की पूजा करें, क्या भोग लगाएं, किस चीज़ का पाठ जरूर करें, जानेंगे पंडित जी से। लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए नवरात्र स्पेशल Kaalchakra. स्वागत है आपका नवरात्र स्पेशल Kaalchakra में। अगर आपकी बीमारी ठीक होने का नाम नहीं ले रही है तो नवरात्र में दुर्गा मंदिर जाकर माँ की पूजा कैसे करें, क्या भोग लगाएं और किस चीज़ का पाठ जरूर करें, आइए जानते हैं पंडित जी से। बताइए पंडित जी।
देखिए, वैसे तो 365 दिन 12 महीने और हर दिन 21,600 श्वास जो हमारी चलती है वो भगवती दुर्गा को समर्पित होनी चाहिए। लेकिन माया जाल के चक्कर में मोहग्रस्त होने के नाते हम अगर सतत भगवती की आराधना नहीं कर पाते हैं, नहीं स्मरण कर पाते हैं, नहीं समर्पण कर पाते हैं, नहीं उपचार से पूजन कर पाते हैं, तो कम से कम जो कष्ट में हमारे ऊपर आए हों उनके लिए कुछ उपाय जरूर करना चाहिए। जैसे अगर कोई बीमारी लगी हुई है और बीमारी छूटने का नाम नहीं ले रही है, डॉक्टर के समझ में नहीं आ रहा है बीमारी क्या है, डॉक्टर ये भी कह दे रहे हैं कोई बीमारी नहीं है, लेकिन तकलीफ बनी हुई है, तो ऐसे में दुर्गा मंदिर में 8 भुजाओं वाली छोटी सी दुर्गा प्रतिमा स्थापित करें। माने अपने पूजा स्थान में जहां आप पूजा करते हैं अपने घर के ईशान कोण में, वहां 8 भुजाओं वाली 8 अंगुल से छोटी एक दुर्गा प्रतिमा स्थापित करें और भगवान गणेश की भी स्थापना करें और गणेश और माँ दुर्गा की राजोपचार पूजन करें। देखिए, मैंने आपको बताया था कि 3 प्रकार से पूजा होती है। पंचोपचार, जिसमें गंधाक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आता है। षोडशोपचार, ध्यान, आवाहन, आसन, पाद्य, अर्घ, आचमनी, स्नान, वस्त्र, उपवस्त्र, गंधाक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, तांबूल, पुंगी फल, मंत्र पुष्पांजलि, आरती, ये क्रम होता है। और राजोपचार में 64 प्रकार के उपचार से पूजा की जाती है, तो फिर पूछना ही क्या है। तो राजोपचार पूजन करने के बाद लाल रंग का झंडा माँ दुर्गा के मंदिर में लगा देना चाहिए।
वैसे तो वो घर घर नहीं है जिस पे एक झंडा न हो, वो मंदिर मंदिर नहीं है जिस पे एक झंडा न हो, वो रथ रथ नहीं है जिस पर एक झंडा न हो। एक प्रतीक तो होना ही चाहिए जो झंडे के रूप में होता है। दुर्दशा भोग रहे हो, नाना प्रकार की आपत्ति और विपत्तियों ने आपको रगड़ करके रख दिया है, तो अपने घर के ईशान कोण के छत पर एक 10 फीट की पाइप में सुनहरे रंग से उसे रंग करके और माँ दुर्गा के लिए एक झंडा नवरात्र में लगा के तो देखिए, देखिए कैसे आपके दुख और विपत्तियों का निवारण होता है। माँ दुर्गा को मेवे का भोग लगाना मत भूलिएगा। और लाल चंदन की लकड़ी बाजार में मिलती है, उसे लाल कपड़े में लपेट करके दुर्गा जी के सन्मुख अर्पित करें। और रोग से मुक्ति के लिए भैया दुर्गा सप्तशती के 12वें अध्याय का तो पाठ करिएगा ही, लेकिन एक मंत्र बता रहा हूँ जो कलयुग में चमत्कारी है, इसको अगर 108 बार करेंगे तो सब ठीक हो जाएगा। ओम रोगान शेषान अपहंसि तुष्टा रुष्टा तुकामान सकलान भीष्टान त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रिता है श्रयतां प्रयान्ति। जय मां विंध्यवासिनी।
तो पंडित जी, बहुत अच्छी जानकारी, दुर्गा मंदिर जाकर कैसे दरिद्रता को दूर कर सकते हैं, तरक्की पा सकते हैं, बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं, आपने बताया। अपना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और उम्मीद करते हैं आज का विषय भी आपको पसंद आया होगा। कल फिर एक नए विषय और आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए ढेरों उपाय लेकर आएंगे हम Pandit Suresh Pandey जी के साथ। तब तक Kaalchakra की पूरी टीम को दीजिए इजाजत, लेकिन देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ 24। नमस्कार।